जब इस सीरीज को देखना शुरू किया तो मैंने लगातार इसके दो सीजन मैंने एक साथ देख लिए, और जब फर्स्ट सीजन मैंने देखा था तो मुझे लगा यार इसके बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि मन कर रहा था वीडियो बनाकर मैं बता दूं लोगों को कितनी अच्छी सीरीज है। लेकिन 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 इसकी लास्ट में, यानी फर्स्ट सीजन के लास्ट में कुछ ऐसा हुआ होता है, कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं कि मुझे सेकंड सीजन देखने पर मजबूर हो गया, मुझसे रहा नहीं गया। और फिर मैंने लगते ही उसका सेकंड सीजन देख लिया। फिर अपने आप को मैंने रोका कि नहीं यार अब आगे नहीं बढ़ना है, पहले बात करेंगे, पहले वीडियो बनाएंगे। अरे यार कुछ तो चाहिए ना चैनल पर डालने के लिए। तो अब आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे कोबरा काई वेब सीरीज के बारे में, जिसके अंदर टोटल चार एपिसोड, चार सीजन, चार सीजन है। Netflix पर ये रिलीज हुई हुई है। अभी जो फोर्थ सीजन है अभी हाल फिलहाल में आया है, तो अभी मैंने इसके दो ही सीजन देखे हैं, तो उसी के बारे में चर्चा करेंगे। और हाँ, किसी ने भी आगे के सीजन के बारे में जानकारी दी ना तो ठीक नहीं होगा, मतलब मैं कुछ कर तो नहीं सकता, सोच रहा हूं कि कमेंट ऑफ कर दूं। नहीं नहीं मैं कमेंट पढ़ूंगा ही नहीं। चलो चलो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं thanks कहना चाहूंगा अतलिक, मैंने उनका नाम सही से लिया हो, वो एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने बार बार कमेंट करके कहा कि भाई कोबरा काई देखो, कोबरा काई देखो, कोबरा काई देखो। फिर मैंने कहा यार कोबरा काई में ऐसा है क्या? फिर उन्होंने बार बार कमेंट किया तो मैंने लगा कि चलो ठीक है देख लेते हैं। और सच में मैं काफी खुश हूं कि मैंने उनकी बात मानी और मैंने ये सीरीज देखी। तो अब इसकी स्टोरी की चर्चा कर लेते हैं इस सीरीज की। कहां से शुरू करें, कहां से करूं? देखो यार बहुत कुछ है बताने को, ऐसा नहीं है कि पजलिंग स्टोरी है जो मैं सोचने पे मजबूर हो रहा हूं, इतना ज्यादा है कि कहां से शुरू करना है यह समझ में नहीं आ रहा। चलिए शुरुआत करते हैं 1984 से, जहां पर एक टूर्नामेंट चल रहा होता है। खैर ये पुरानी नहीं है, पुराने जमाने की नहीं है कि आप सोचो कि 1984 के जमाने की नहीं, एक पास्ट इसके अंदर दिखाया जाता है जब सीरीज स्टार्ट होती है कि 1984 में एक कराटे का टूर्नामेंट चल रहा होता है। दो जो टीनेजर्स हैं वो आमने सामने होते हैं, एक होता है Johnny Lawrence और उसके सामने होता है डैनियल लोरासे, डैनियल लुरासे, लाउरासे, लारूसे, लारूसे, शायद ऐसा कुछ करके उनका नाम है, मुझे बोला नहीं जा रहा। तो यहां पर जो ये टूर्नामेंट होता है इसमें कुछ ऐसा घटता है जिसके ऊपर ज्यादा असर पड़ता है Johnny Lawrence के ऊपर। वो अब आगे प्रेजेंट एज में जब आते हैं तो प्रेजेंट के अंदर वो मिडिल एज का पर्सन हो चुका है, यानी काफी ज्यादा एज हो चुकी है, 40-45 के करीब उसकी एज हो गई है। अब वो अनएम्प्लॉयड है, उसकी फैमिली उसके साथ नहीं है, बहुत ज्यादा वो एक तरीके का गुस्से वाला इंसान बन गया है, एकदम टूटा हुआ है, नफरत उसके अंदर भरी हुई है। ये स्टार्टिंग में सारी चीजें उसके अंदर दिखाई जाती हैं। अब जो एक ऐसी भटकता भटकता इसको बाय एक्सीडेंट एक लड़का मिलता है Miguel, जिसका नाम होता है, जो इसके पड़ोस में रहने आया होता है। वो जो Miguel है इसका शिष्य बन जाता है और ये इसको कराटे सिखाना स्टार्ट कर लेता है। अब ये जो कराटे सिखाता है ये अपनी एक डोजो यानी कराटे की एकेडमी खोलता है जिसका नाम ये कोबरा काई रखता है। अब इसको लगता है कि यार मुझे कुछ ना कुछ मिल गया है अपनी लाइफ में, एक मकसद मिल गया है, इन बच्चों को, इस बच्चे को सिखाऊं और आगे बढ़ूं, और यहां से जर्नी स्टार्ट होती है। लेकिन जो इसका प्रतिद्वंदी होता है, मैं इसको दुश्मन नहीं कह सकता, जो डैनियल लारूसो, लुरूसो, जो डैनियल लारूसो है, जो इसका प्रतिद्वंदी है, यानी एक तरीके का कंपिटिटर है, दुश्मनी नहीं है, वो केयर करता है इस इंसान की, वो चाहता है कि ये भी अच्छे रास्ते पे चले, बुरे रास्ते पे ना जाए। लेकिन जो यहां पर इसकी जो प्रतिद्वंदता है वो कभी-कभी दुश्मनी में बदल जाती है।
डैनियल जो है वो नहीं चाहता कि ये कोबरा काई जो है वो मतलब इसको आगे लेके आए, क्योंकि कोबरा काई काफी ज्यादा बदनाम उस वक्त डोजो या फिर कहें कि कराटे अकेडमी हुआ करती थी, जो लोगों को सिर्फ और सिर्फ लड़ना सिखाती थी, उनके अंदर गुस्सा पैदा करती थी, उनके अंदर दया भावना ऐसी कुछ भी वो चीजें नहीं लाती थी। तो इस करके डैनियल इस कोबरा काई को पसंद नहीं करता था और ना ही वो चाहता था कि आगे चल के ये कोबरा काई मतलब अस्तित्व में आए। लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि भाई साहब दोनों के दोनों अपनी अपनी कराटे अकेडमी स्टार्ट कर देते हैं और यहां से स्टार्ट हो जाता है संघर्ष। वैसे डैनियल काफी ज्यादा समझदार इसके अंदर दिखाया गया है, उसकी एक अच्छी खासी फैमिली है, वो काफी सक्सेसफुल पर्सन है, बहुत शांत रहता है, सबसे सही से बात करता है। लेकिन उसका जब कभी आप बिहेवियर देखो तो ऐसा लगता है कि यार ये कुछ ना कुछ मिस कर रहा है। लेकिन उसकी एक तरीके की जब वो आगे चलता है स्टोरी में हम दिखते हैं तो यहां पर जब वो अपनी कराटे अकेडमी स्टार्ट करते हैं, यानी अपना खुद का डोजो स्टार्ट करता है, तो उसको कहीं ना कहीं अपनी गुरु की याद आ रही होती है। खैर इसके बारे में कम बात करते हैं, अपनी स्टोरी पे ज्यादा फोकस करते हैं, खैर वो भी स्टोरी का हिस्सा है। तो यहां पर जब स्टार्टिंग में आप लोगों को जो Johnny Lawrence का जो करेक्टर है वो शायद थोड़ा बहुत खटक सकता है, खटक इन द सेंस कि वो आपको पसंद नहीं आ सकता, क्योंकि जैसे उसकी सोच दिखाई जाती है। लेकिन जैसे जैसे आप आगे स्टोरी में बढ़ते हैं तब आपको एहसास होता है कि Johnny Lawrence ऐसा मतलब कि ये क्यों बना है, इसके अंदर इतना गुस्सा क्यों है, इतनी नफरत क्यों है, क्यों ये इतनी गलत लैंग्वेज का यूज कर रहा है, क्यों ये अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको गलत पाठ पढ़ा रहा है। उसके पीछे रीजन होता है कि उसको स्टार्टिंग से जो इसका खुद का टीचर होता था, मतलब कि जो Johnny Lawrence का जो टीचर था, उसने खुद इससे इतनी ज्यादा गलत शिक्षा दे रखी थी, उसका प्रभाव आप भी मतलब कि जो ये अपना खुद की एक कराटे अकेडमी चला रहा है उसके ऊपर मतलब उसके दिमाग पर भी है, और वही वो शिक्षा अपने बच्चों को दे रहा है, लोगों को, लोगों से लड़ने की, अपने आप को सबसे ज्यादा ताकतवर बनाने की, मतलब कोई भी दया नहीं करने की, किसी की इज्जत नहीं करने का, सबसे पहले अटैक करने का, कुछ भी नहीं, बस यही सब चीजें वो अपने बच्चों के दिमाग में डाले जा रहा है। भेदभाव करता है, मतलब काले गोरे के बीच में शायद ऐसा कुछ इसके अंदर दिखाया गया था, किसी का चेहरा अगर खराब है तो उसके बारे में मजाक उड़ाता है। तो स्टार्टिंग में सारी चीजें देखने को मिलती है, लेकिन ये सारा इसकी कोई कमी नहीं है, इसको जैसा सिखाया गया था ये आज भी वैसा ही है। देखिए अध्यापक जो होता है ना, उसका काफी ज्यादा प्रभाव पड़ता है अपने विद्यार्थी के ऊपर। विद्यार्थी जब उसे सीखने आता है तो वो यही जानता है कि ये जो सामने इंसान है ये मुझे सब कुछ सिखाएगा, जैसे ये कहेगा मैं अपने जीवन में वैसा ही लागू करूंगा। तो तभी कहा जाता है कि विद्यार्थी के जीवन में जो उसे सिखाया जाता है वो निर्धारित करता है उसके आने वाले भविष्य को। जैसे कि आप इसके अंदर देखेंगे एक एग्जाम्पल, जैसे इन्होंने बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल दिया है, जैसे Johnny Lawrence का जो टीचर है, जैसा उसको सिखाया, जैसे उसकी कंडीशंस जो हुई हुई है वो अनएम्प्लॉयमेंट है, उसके पास कोई भी मतलब कि परिवार का सदस्य नहीं है, अकेला वो रह रहा है, उसका बेटा उसे देखना नहीं चाहता। इवन जैसे उनके रिलेशनशिप दिखाए हैं दोनों बाप बेटे के, पिता अपने बेटे से बात करने जाता है तो वो एक आप चेहरे पे देखोगे ना Johnny Lawrence के, वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता। जैसे उसका बेटा उसको जवाब दे देता है कि तुम तो इतने नाकामयाब इंसान हो, तुम मुझे क्या सिखाओगे, तो वो चाह कर भी कुछ नहीं बोल पा रहा है। तो ये सारी चीजें क्यों हुई? क्योंकि उसको शिक्षा बहुत ज्यादा गलत मिली। और उसके अपोजिट अगर आप डैनियल लरूसो को अब देखते हो तो वहां पर जैसी उसको शिक्षा दी गई है वो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल, बहुत ज्यादा शांत इंसान बना है। तो शिक्षा का जैसा उसको स्टार्टिंग में दी जाती है उसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है और इस बिहाव से तो मुझे सीरीज काफी पसंद आई। अब देखो अगर बोलने को जाऊं तो बहुत कुछ है इस सीरीज में बात करने को, क्योंकि इतने सारे कैरेक्टर्स हैं, इतनी इतनी डिफरेंट डिफरेंट चीजें हमें देखने को मिल रही हैं, बट उन चीजों को मैं कम करने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि मेरा मेरे मुंह से ऐसा कुछ भी नहीं निकलना चाहिए जिससे आप लोगों को इस सीरीज का कोई भी स्पॉइलर मिल जाए और मुझे डांट सुनने को मिल जाए, और सच में मैं कोई भी डांट नहीं सुनना चाहता हूं। खैर, जो ये एक डैनियल और यहाँ पर Johnny Lawrence है, इनका तो आपस में मतभेद चल ही रहा है, अपनी अपनी कराटे अकेडमी चला ही रहे हैं। उधर जो ये अपने स्टूडेंट्स को लेकर आए हुए हैं, अब उनके अंदर भी वैर चलने लग गया है। तो कह सकते हैं कि एक तरीके से इस सीरीज में ड्रामा, रोमांस, प्यार, मतलब रोमांस और प्यार तो एक ही होता है ना, दोस्ती, उनके बीच में टकरार, बहुत सारी चीजें हमें एक साथ देखने को मिलती हैं। अब ये जो स्टूडेंट्स जिनको ये लेके आए हुए हैं, आपस में जो दोस्त होते हैं लेकिन वो अलग अलग एकेडमी ज्वाइन कर लेते हैं, जो आपस में एक तरीके के प्रतिद्वंदी या कहेंगे इतनी ज्यादा इनके अंदर दुश्मनी बन जाती है कि एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते, स्कूल के अंदर लड़ाइयां कर रहे हैं। तो ये देखने में तो देखो स्टार्टिंग में काफी मजा आता है, जैसे जैसी चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं, रोमांस में जैसे जैसे ट्विस्ट आता है, मुझे बहुत पसंद आया यार। शुरू से लेकर आखिर तक मैं इसके साथ कनेक्ट रहा हूं ये सारी चीजें देखकर, मतलब कहीं पर भी मुझे ऐसा फील नहीं हुआ कि यार ये मुझे बोर कर रही है, नहीं, हर एक एपिसोड जैसे खत्म हो रहा था तो अगले एपिसोड देखने की इच्छा अपने आप बढ़ रही थी। एक तरीके से मैं ये कह सकता हूं कि जो फर्स्ट सीजन है वो एक तरीके का इंट्रो है, मतलब इंट्रो ही कह सकते हैं, मतलब इसमें इंटरेस्ट आता है, लेकिन सेकंड सीजन में मेरा इंटरेस्ट और ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि इसके जैसे जैसे वो चीजें सामने आ रही थी, सस्पेंस सा एक बन रहा था, सस्पेंस क्या मतलब एक सरप्राइज सी चीजें मुझे लग रही थी, देखने में मजा आ रहा था। अब जैसे कि फर्स्ट सीजन के अंदर लास्ट में जो फाइट होती है, जो Miguel है और एक रोबी, रोबी करके जो एक लड़का होता है, ये दोनों अलग अलग स्टूडेंट हैं, दोनों अलग अलग कराटे किड के, मतलब कराटे एकेडमी के, तो इनके अंदर जो फाइट होती है तो मैंने सोचा कुछ और होता है कि ये इंसान जीतने वाला है, जीत कोई और जाता है, वो मैं नहीं बताने वाला कौन जीतता है, बट वो काफी सरप्राइज रहता है। तो ये मतलब जो इंटरेस्ट कैसे मतलब इस चीज को अपने मतलब शब्दों में बयां करूं, वो मुझे काफी जोड़ कर रखी है। मतलब यार ये कैसे हो गया, मैं हैरान था वो चीज देखकर, फिर मैं आगे आगे देखना चाह रहा था। और जैसा हम सोच रहे होते हैं ना स्टोरी के बारे में, यार अब ऐसा होने वाला है, ना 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 वैसा नहीं होता, इसके अंदर कुछ और ट्विस्ट आते हैं, कुछ और टर्न्स हो जाते, वो बहुत अच्छा लगा। सेकंड सीजन में कुछ और होता है। आ, क्या मन तो कर रहा है यार बताने का, बट बताऊं या ना बताऊं, चलो चलो कोशिश करते हैं नहीं बताते हैं, क्योंकि चलो चलो आगे बढ़ते हैं। और स्टोरी जैसे जैसे आगे बढ़ रही है इंटरेस्टिंग होती जा रही है और अपन का फेवरेट करेक्टर मैं कह सकता हूं कि हॉक रहा है। मतलब जो उसने अपने बालों को जैसे स्टाइल में कर रखा है, बहुत मजा आया है। मतलब जिस तरीके का उसका बिहेवियर है, जैसे वो ट्रीट कर रहा है, मजा आता है मतलब उस इंसान को देखकर। और मेरा जो फेवरेट सीन था इसके अंदर, मतलब अच्छे थे सारे के सारे सीन, लेकिन एक जो स्कूल के अंदर जो फाइट होती है उसका स्टिंग स्टिंग जो एक बंदा होता है, उसका नाम मुझे नाम याद नहीं आ रहा, मोटा सा होता है, तो वो अपनी दाढ़ी को उसने ऐसे मतलब रस्सी सी बनाई होती है, तो वो भाई साहब मुझे बड़ा पसंद आया। लास्ट के अंदर जब इंटरव्यू देने जाता है स्कूल के अंदर, वो स्कूल वाली फाइट काफी इंटरेस्टिंग थी और सच में अपन का तो फेवरेट वही है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो हर एक कलाकार ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया या फिर कहूं उससे भी ज्यादा दिया है। एक जो फाइटिंग इसके अंदर देखने को मिलता है, मजा आता है यार वो देखकर। आप कोई मतलब ऐसा इमेजिन मत कर लेना हवा में उड़ उड़ के आ रहे हैं, नहीं नहीं भाई साहब नॉर्मल हो रही है, लेकिन वो एक इंटरेस्ट क्रिएट करके रखती है हमारा। ऐसा नहीं है कि हमें बोर कर रही है, नहीं, देखने में मजा आता है। ड्रामा जो इसके अंदर चलता है ना, जो टीनेजर्स का ड्रामा चलता है, वो भी हमें काफी ज्यादा अच्छा लगता है। परफॉर्मेंस में सबने अच्छा किया है। मुझे खासकर Johnny Lawrence जो एक कैरेक्टर, उसकी पर, जो परफॉर्मेंस है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है। जैसा आप स्टार्टिंग में उसे देख रहे हो, जो गुस्सा है उसके अंदर, जो जैसा वो टूटा हुआ है, जैसे वो गलत शिक्षा दे रहा है, लेकिन फर्स्ट सीजन में कुछ इसके साथ ऐसा होता है, तो जैसे जैसे इसके अंदर बदलाव हो रहा है, डेवलपमेंट जैसे हो रही है, इसका बिहेवियर अच्छा हो रहा है, तो वो भाई साहब देखने में बड़ी संतुष्टि मिलती है। आ, तो मेरी तरफ से देखिए, हर एक सीजन के अंदर जो मैंने फर्स्ट और सेकंड देखा है, दस दस एपिसोड है और हर एपिसोड तीस तीस मिनट का है, मतलब ज्यादा देर का भी नहीं है। तो मेरी तरफ से दोनों सीजन को नाइन आउट ऑफ टेन, मतलब कि पहले वाले को भी और सेकंड वाले को भी। एक इसलिए काट लिया क्योंकि यार नजर ना लग जाए इसलिए। तो देखो मुझे तो काफी ज्यादा पसंद आई है, अगर आप लोगों ने देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। और हाँ, ना थर्ड सीजन का ना फोर्थ सीजन का स्पॉइलर मत दे देना यार, मतलब वो इंटरेस्ट खराब हो जाएगा। अभी बहुत अच्छे से बना हुआ है, अभी देखूंगा जैसे इस वीडियो मतलब आप देख रहे होगे मैं इसका थर्ड सीजन देख रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। हाँ, जिन्होंने नहीं देखी है तो एक बार प्लीज ट्राई करना, और ये बच्चों के लिए नहीं है क्योंकि इसके अंदर गाली गलौच है, हिंदी में अवेलेबल है, Netflix पर आप देख सकते हैं। बस इतना ही था, तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।